हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ की मैथ्स को स्टार्ट। ठीक है, आज की वीडियो में हम लोग करेंगे चैप्टर नंबर फर्स्ट के एक्सरसाइज 1.1 को। ठीक है, आपका जो पहला चैप्टर है वो है रियल नंबर यानी कि वास्तविक संख्याएँ। ठीक है, तो वास्तविक संख्याएँ किसे कहते हैं, सबसे पहले तो ये चीज़ आप लोग को पहले से पता होगी, बट अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि वास्तविक संख्याएँ वह संख्याएँ होती हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं जनरली मैथ्स बनाने में। ठीक है, जितने भी नंबर्स को हम लोग यूज़ करते हैं मैथ्स बनाते हैं, अभी तक हम लोगों ने जितने भी नंबर का इस्तेमाल किया है उन सबको हम लोग वास्तविक संख्याएँ बोलते हैं। ठीक है, उसमें आपकी प्राकृत संख्या आ गई, पूर्ण संख्या आ गई, पूर्णांक आ गया, है ना, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या, ये सारी संख्याएँ जो हैं वो आपकी वास्तविक संख्याएं कहलाएंगी। ठीक है, बट अभी जब आप इलेवेंथ में जाइएगा तो इसकी एक अलग आपको डेफिनेशन देखने को मिलेगी कि रियल नंबर क्या है और कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है। यानी कि वास्तविक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो हम लोग मैथ्स में इस्तेमाल करते हैं जनरली, जो भी आपके परिमेय संख्या हैं और अपरिमेय संख्याएं हैं। ठीक है, परिमेय संख्या में बहुत सारी आ गई आपकी, है ना, पूर्णांक हो गया, होल नंबर यानी कि पूर्ण संख्या हो गया, प्राकृत संख्या हो गई, ये सब आपकी क्या हो जाएंगी, वास्तविक संख्याएँ होंगी। ठीक है, जो कि आपने नाइन्थ में स्टडी किया है। ठीक है, अब आते हैं यहाँ पर जो आपको पढ़ना है मेन। ठीक है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं बट आपको उतना अभी डिटेल में इसको नहीं देखना है ताकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे इसमें। ठीक है, देखो मेन चीज़ जो आपकी है यहाँ पर थ्योरम 1.1 है, प्रमेय 1.1 है, जिसका नाम है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका। ठीक है, यूक्लिड विभाजन परिमेयिका कुछ भी नहीं है, जो आपने पहले जो भाग करते थे, पहले जो आप लोग डिवीज़न करते थे, उसी से रिलेटेड ये है। ठीक है, जैसे आप भाग लगाते हो किसी भी नंबर में, आप भाग लगाते हो किसी नंबर से, ठीक है, तो क्या होता है वहाँ पर, वहाँ पे आपको दो चीज़ देखने को मिलती है। वहाँ पर क्या होता है, क्वोशिएंट आता है और वहाँ पर आपका रिमाइंडर आता है, यानी कि भागफल आता है और शेषफल आता है। ये चीज़ तो सबको पता है कि जब भी हम दो नंबर को यूज़ करेंगे डिवाइड करने के लिए, एक में हम डिवाइड लगाते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, भाज भाज्य कहते हैं, और जिससे हम लोग भाज लगाते हैं भाग, वो कहलाता है भाजक। ठीक है, तो हम जब दो को एक नंबर से अगर दूसरे नंबर में भाग लगाते हैं तो हमें क्या मिलता है, भागफल और शेषफल मिलता है, यानी कि क्वोशेंट और रिमाइंडर आता है। ठीक है, उसी से रिलेटेड ये आपका यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है। ये क्या कहता है कि दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी अगर दिया रहेगा आपको, तो ऐसी ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएं q और r विद्यमान हैं कि a बराबर बी क्यू प्लस आर, यानी कि यहाँ पर जो r है ना वो b से छोटा और ज़ीरो से बड़ा या बराबर हो सकता है। बिल्कुल सही है। जब आप भाग करते हैं तो क्या होता है कि वहाँ पर आपको एक क्वोशेंट आता है ना, क्वोशेंट आता है और क्वोशेंट के बाद रिमाइंडर भी आता है। तो रिमाइंडर क्या कितना होता है, या तो वो ज़ीरो रिमाइंडर आएगा या फिर वो जो आप जिससे भाग लगा रहे हैं उससे छोटा होगा, है ना। अभी आपको मैं कॉपी पकड़ के दिखाऊंगा, आपको पूरी बात क्लियर हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आपको ये लाइन याद रखना है, a बराबर b q plus R, zero से आर जो है वो बड़ा भी होता है और बराबर भी होता है और बी से छोटा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसको यहाँ पर कैसे करेंगे इस चीज़ को अभी देख लीजिए कि जैसे आप भाग लगाते हो, ठीक, पंद्रह में भाग लगाया आपने, चार से लगाया, ठीक है, या दो से भी लगा सकते हो, किसी चीज़ से भी, मान लो चार से लगाया तो चार तिया बारह होता है, चार चौका सोलह हो जाएगा, तो चार से लगाएंगे तो चार तिया बारह हो जाएगा और माइनस करेंगे तो तीन। आप कहेंगे सर इसमें कौन सी नई बात है, इसी चीज़ को तो यूक्लिड प्रमेयिका जो है इसी चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा है कि अगर हम पंद्रह और चार अगर हमारे पास दो नंबर दिया गया है, पंद्रह और चार अगर दो नंबर हमें दिया गया है तो हमारे पास तीन ये क्यू हो जाएगा और ये जो है ना आर, ये भी हमारा तीन है। यहाँ पर इस केस में कह रहा है कि अगर दो नंबर हमें दिया जाता है तो दो नंबर हमारा क्यू और आर विद्यमान होगा, ठीक है, यानी कि ये दो नंबर जो हमारा यूनिक होगा, मतलब चार में जब भी पंद्रह से भाग, पंद्रह में जब भी चार से भाग लगाओगे तो ये क्वोशेंट और रिमाइंडर यही आएगा, इसके अलावा और भी कोई नहीं आ सकता है, ठीक है। अब ये आर की बात करते हैं, क्या कह रहा था जी कि आर जो है ना वो ज़ीरो से बड़ा होगा, ज़ीरो के बराबर होगा और बी से छोटा होगा। ये है आपका क्या, बी, ठीक है, और ये क्या आपका, ये है ए। किसके अकॉर्डिंग बता रहे हैं हम, हम बता रहे हैं यूक्लिड की परिमिका के हिसाब से। ये है ए, ये है बी और ये आपका हो गया क्यू और ये हो गया आपका आर। यानी कि आर जो है ना वो ज़ीरो से बड़ा हो सकता है या उसके बराबर हो सकता है या बी, बी से छोटा होगा, मतलब इस नंबर से छोटा होगा। कभी ऐसा होता है, आपने देखा है कि रिमाइंडर में जैसे अभी आप भाग करके कंप्लीट किए और आपका जो है रिमाइंडर वो चार का चार आ गया हो, कभी ऐसा नहीं होता है। या तो वो उससे क्या होगा, उस ज़ीरो होगा या उससे छोटा होगा, जैसे चार है तो तीन हो सकता है, दो हो सकता है, एक हो सकता है या फिर ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। जैसे अगर मान लो हम छः से भाग लगा रहे हैं किसी नंबर में, किसी भी नंबर में लगाओ आप, दुनिया का कोई भी नंबर ले लो, तो जब भाग लगाओगे तो एटलीस्ट लास्ट में क्या आएगा, या तो ज़ीरो आ सकता है या तो एक आ सकता है या दो आएगा या तीन बचेगा या चार बचेगा या पाँच बचेगा, छः तो नहीं बच सकता रिमाइंडर कभी भी, ठीक है। बस यही बात आपका यूक्लिड प्रमेय कहता है, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो अब चलते हैं हम लोग एक्सरसाइज के सॉल्यूशन की तरफ। तो इस प्रमेयिका को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे मैंने समझा दिया है आपको क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ और याद रखना है, परिमिका है क्या, तो परिमिका एक सिद्ध किया हुआ कथन होता है और इसे एक अन्य कथन को सिद्ध करने में प्रयोग करते हैं। ये परिमिका का डिफिनेशन है जो कि आप याद रखिएगा, ठीक है। और ये एल्गोरिद्म है। एल्गोरिद्म का मतलब क्या होता है कि एक श्रृंखला होती है। किसकी श्रृंखला होती है, तो सुपरिभाषित चरणों यानी कि वेल डिफाइंड स्टेप्स की एक सीरीज होती है, एक श्रृंखला होती है जो एक विशेष प्रकार की समस्या को हल करने की एक प्रक्रिया या विधि प्रदान करती है, ठीक है। कोई एक प्रॉब्लम आपको दिया जाता है, कोई एक समस्या है, कोई एक बात है, ठीक है, तो उसको हल करने के लिए जब हम लोग स्टेप बाय स्टेप कोई सॉल्यूशन रखते हैं वही हमारा एल्गोरिथम कहलाता है, ठीक है। हर चीज़ में आप देखते हैं एल्गोरिथम से ही काम होता है, ठीक है। तो ये जो एल्गोरिथम शब्द है ये नौवीं शताब्दी के एक फ़ारसी गणितज्ञ जो अल ख्वारिज्मी, ठीक है, ये कौन थे? फ़ारस के रहने वाले थे, फ़ारसी गणितज्ञ थे अल ख्वारिज्मी के नाम से लिया गया है। वास्तव में शब्द एल्जेब्रा, जो एल्जेब्रा आप पढ़ते हैं ना, ये एल्जेब्रा भी इन्हीं की लिखित पुस्तक हिसाब अल ज़बर व अल मुकाबला से लिया गया है। तो बच्चों ये जीके की बात भी हो गई और ये आपको याद रखना है, कभी-कभी एग्जाम में इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा जो भी मैंने आपको बताया है। अब उसके बाद चलते हैं कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो है आपका, ठीक है, यू, यूक्लिड विभाजन जो आपका प्रमेयिका भी आपने पढ़ा है ना, ठीक है, लेम्मा। तो यहाँ पर क्या है, ये देखो ये एल्गोरिथम हो गया, ठीक है। इसमें क्या है, तो यूक्लिड विभाजन परिमेयिका का यूज़ करके यहाँ पर ये यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम बनाया गया है। एल्गोरिथम का मतलब क्या है, एक स्टेप, एक चरण होना चाहिए, चरण एक, चरण दो, चरण तीन। तो ये क्या हो गया, ये एल्गोरिथम हो गया। चूंकि इसमें ए, क्या चीज़ यूज़ किया गया है, यूक्लिड विभाजन परिमेयिका का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए इसका नाम क्या है, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या है कि इसका इस्तेमाल करके हम लोग दो नंबर का एचसीएफ निकालते हैं। एचसीएफ का मतलब पता है ना आपको क्या होता है, एचसीएफ का मतलब होता है महत्तम समापवर्तक, यानी कि यहाँ पर हम लोग एचसीएफ निकालने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो भी आपको दो नंबर दिया जाएगा, अभी मैं आपको एक्सरसाइज बताऊंगा तो उसमें पूरा क्लियर हो जाएगा। बट यहाँ पर देखो क्या करना है हमको, पहले दो नंबर को हम लोग क्या करेंगे, जो बड़ा होगा उसमें छोटे नंबर से भाग लगा देंगे। भाग लगा देंगे तो हमको क्वोशेंट भी आएगा, रिमाइंडर भी आएगा। फिर हम लोग अगले स्टेप में क्या करेंगे, तो उस क्वोशेंट को जो आपका क्वोशेंट आए ना उसको रखेंगे इस तरफ, यानी कि वो हमारा नया क्या हो जाएगा, भाज्य हो जाएगा। और जो रेडी रिमाइंडर बचा है ना, भागफल सॉरी शेषफल, वो आपका नया भाजक हो जाएगा। फिर से हमें दूसरा एक भागफल और शेषफल आएगा, ठीक है। इस तरीके से हम जब तक करते रहेंगे जब तक कि हमें शेषफल ज़ीरो नहीं प्राप्त हो जाता है, तब तक ये स्टेप हम चलते रहेंगे। और जब हमें शेषफल प्राप्त हो जाएगा तब हम देखेंगे कि वहाँ पर भाजक क्या है, तो जो भाजक होगा ना वही आपका एचसीएफ कहलाएगा। ये मैंने आपको शॉर्ट में स्टेप भी बता दिया है। अब चलिए हम लोग चलते हैं एक्सरसाइज के सॉल्यूशन पे। तो पहला क्वेश्चन आपका क्या है, प्रश्नावली 1.1 का, कि निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए, ठीक है। तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग अभी हम लोग करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखिए क्या है पहला क्वेश्चन, 135 और 225 का आपको निकालना है एचसीएफ। तो आज एचसीएफ तो आपने निकाला है, ठीक है, फाइव क्लास में भी निकाला है, सेवन में भी निकाला है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कैसे करेंगे हम लोग। सबसे पहला काम क्या है कि आपको करना है, संख्या को कौन सी है यहाँ पर, तो संख्या आपकी है 135। देखो पहला क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है। पहला का पहला कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर आपको दो संख्या दी गई, 135 और 225 दिया गया, ठीक है, 225 दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है आपको कि 225 बड़ा है ना, यहाँ पर 225 बड़ा है, तो 225 को हम लोग 225 में हम लोग भाग लगाएंगे, ठीक। यहाँ पर आपको लिखना है हल, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखेगा, एक सौ पच, दो सौ पच्चीस जो है ना बड़ा है एक सौ पैंतीस से, ठीक है। तो इसलिए लिखेंगे कि यूक्लिड यूक्लिड विभाजन यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का, ठीक है, प्रयोग करने पर, ठीक ठीक है। या फिर यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हैं कि यूक्लिड विभाजन परिमेयिका के हिसाब से, ठीक है, या अकॉर्डिंग टू, ठीक है, ये भी लिख सकते हैं। आप ये लिख लीजिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करने पर, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, या फिर आप लिख सकते हैं यूक्लिड विभाजन परिमेयिका, ठीक है, यूक्लिड विभाजन या फिर यूक्लिड परिमेयिका भी आप सिंपल सा लिख सकते हैं, ठीक है, ये आपके कोई दिक्कत नहीं है, आप लिख सकते हैं यूक्लिड परिमेयिका के हिसाब से या यूक्लिड परिमेयिका के अनुसार, ठीक है। क्या हो जाएगा, तो देखो 225 है आपका बड़ा नंबर है, तो इसको रखना है बराबर के इधर, और यहाँ पर क्या करना है 135 लिखना है, ठीक है। अब करना क्या है, देखो यहाँ पर कि 135 चूंकि छोटा है 135, तो 135 से लगाना है 225 में भाग, ठीक है। तो भाग लगाएंगे तो क्या होगा, 135 से कहीं 135 होगा, ठीक है। भाग आप लोग को आता है अच्छे से, पाँच में से पाँच जाएगा तो ज़ीरो बचेगा, और यहाँ बारह में से तीन, ये बारह इससे बन गया, बारह में से तीन गया नौ हो गया, और ये कट गया, तो कितना बचा नब्बे। तो आपको लिखना क्या है, इस 135 को एक से गुना करना है, यानी कि ये आपका क्यू हो गया। क्या बताया गया था, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर था ना, ये था आपका, ठीक है। ये आपका क्या था, परिमेयिका था, ये परिमेयिका था ना, तो यहाँ पर परिमेयिका मैंने लिख दिया है परिमेयिका। तो देखो यहाँ पर ए आपका क्या है 225 हो गया, बी क्या आपका 135 हो गया, तो 135 से भाग लगाया तो क्वेश्चन कितना आया एक, तो यहाँ पर इंटू वन करना है, ठीक है, बी क्यू हो गया प्लस आर क्या हो जाएगा, तो आर आपका 90 है, तो 90 लिख दिया। उसके बाद आप क्या करोगे, इसका जो अगला स्टेप होगा, ठीक है, ये देखो ये ज़ीरो तो नहीं आया, रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, तो फिर हम यूक्लिड परिमेयिका यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, अगला स्टेप करेंगे, क्या हो जाएगा, ये जो 135 होगा ये आपका आ जाएगा इस तरफ, ठीक है। अब ये आपका नया भाज्य बन गया, ये आपका नया डिविडेंड बन गया। अब इसके बाद बराबर लिखेंगे और ये जो भागफल आया था, जो रिमाइंडर आया था, इसको रखेंगे यहाँ, ठीक है। तो 90 हो गया। अब 90 से हम लोग भाग लगाएंगे 135 में, तो 90 से भाग लगाइए। देखिए आप अगर कर लेते हैं ये काम, दिमाग में ही कर लेते हैं तो, तो आपको बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप ऐसे कर लीजिएगा। नब्बे का ही नब्बे, नब्बे दूना एक सौ अस्सी हो जाएगा, इसलिए नब्बे का ही नब्बे लगाएंगे। पाँच में से जीरो गया पाँच, तेरह में से नौ गया चार हो जाएगा, पैंतालीस बच गया यहाँ पर। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, देखो ये एक आया ना क्वोशेंट में, तो गुने एक करेंगे प्लस और ये पैंतालीस लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला स्टेप क्या करेंगे, तो इस नब्बे को अब यहाँ पे लेकर आएंगे, ठीक है, और इस 45 से भाग लगाएंगे, ठीक है। तो देखो बच्चों यहाँ पर जब आप भाग लगाओगे 45 से 90 में, तो 45 दूना 90 होता है, तो 45 दूना 90 और रिमाइंडर कितना बचेगा ज़ीरो, तो प्लस ज़ीरो। हमें क्या बोला गया था कि जब तक शेषफल ज़ीरो नहीं आए तब तक ये काम करते रहना है, और जब शेषफल ज़ीरो आ जाएगा तो उस चरण का जो भाजक होगा, उस चरण का जो भाजक होगा यही आपका एच कहलाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर शेष शून्य हो गया, ठीक है। तो यहीं पे हम लोग ये प्रक्रिया रोक देंगे, है ना। और इस समय भाजक क्या है आपका 45 है, इसलिए क्या हो जाएगा 135 और 125 का जो एचसीएफ है ना वो कितना हो जाएगा, एचसीएफ 225 और 135 यहाँ पर लिख दिया और बराबर करके ये आपका 45 है तो 45 लिख दीजिए, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया ना। देखो इसमें बहुत सारी चीज़ आप लिख भी सकते हो अलग से कि यहाँ पर ज़ीरो आ गया, रिमाइंडर ज़ीरो आ गया शेषफल, इसलिए इस प्रक्रिया को हम यहीं रोक देते हैं और यहाँ पर जो हमारा भाजक है वो हमारा वांछित एचसीएफ होगा। ठीक है, ये भी लिख सकते हो, बट आप उतना लिखने की जरूरत है, आप सीधा एचसीएफ बराबर इतना लिख दोगे तो भी आपका सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो आपका अगला क्वेश्चन है एक सौ छियानवे और तीन, अड़तीस हज़ार दो सौ बीस का आपको एचसीएफ निकालना है। तो फिर वही काम करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे यूक्लिड, जो मैंने आपको बताया था पिछले इसमें बताया था, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करने पर आप यहाँ पर लिख सकते हैं यूक्लिड प्रमेयिका के अनुसार, ये भी लिख सकते हैं आप के अनुसार। ठीक है, ये हो गया आपका, ये भी लिख सकते हो। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यूक्लिड प्रमेयिका के अनुसार क्या हो जाएगा, तो ये बड़ा है ना दोनों में से, ये दोनों में से कौन बड़ा है, ये बड़ा है, तो यहाँ पर लिखना है आपको तीन आठ दो दो ज़ीरो बराबर। ठीक है, और ये छोटा है तो इसको रखना है यहाँ पर। अब गुने यहाँ पर क्या करना है और रिमाइंडर में क्या लिखना है वो कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर हम लोग भाग लगाएंगे। ठीक है, किससे भाग लगाएंगे, तो एक सौ छियानवे से भाग लगाएंगे अड़तीस हज़ार दो सौ बीस में। ठीक है, भाग लगाओ तो देखो यहाँ एक सौ छियानवे है ना। अब ये भाग करना, अगर इतने बड़े नंबर को भाग करना आपको नहीं आता है तो आप मेरी वीडियोस को देख सकते हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पर मैंने बताया कैसे करना है। ठीक है, बट यहाँ पर मैं शॉर्ट में बताऊंगा आपको। देखो यहाँ पर है उन्नीस, ठीक है, और उन्नीस गुना होता है अड़तीस, तो हम लोग उन्नीस गुना अड़तीस नहीं लगाएंगे, उन्नीस यहाँ पर एक सौ छियानवे एक से लगाएंगे। ठीक है, ये एक ट्रिक है कि उन्नीस गुना अड़तीस होगा तो इसलिए हम लोग दो से नहीं लगाएंगे, उन्नीस से कहें चेक कर सकते हैं दो से भी तो वो बड़ा आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक से लगाएंगे, तो एक सौ छियानवे का एक सौ छियानवे हो जाएगा, तो एक सौ छियानवे लिख देंगे। बारह में से छः माइनस करेंगे तो छः ही आ जाएगा, और सत्रह में से नौ माइनस करेंगे तो आठ हो जाएगा, दो में से एक गया तो एक आ जाएगा। ठीक है, बारह में से छः गया छः और सत्रह में से नौ गया आठ और दो में से एक गया एक हो गया, फिर दो उतारेंगे। अब देखो यहाँ उन्नीस है, यहाँ आपका कितना है एक सौ छियासी है, तो अगर हम लोग नौ बार लगाते हैं तो एक सौ इकहत्तर आता है। ठीक है, और आप जब गुना करके देखोगे तो आपका जो है ये इससे छोटा आएगा, नौ बार लगाओगे तो देखोगे इससे छोटा आता है। चलो नौ बार गुना करके चेक करते हैं, नौ छक्के चौवन, नौ नौ इक्यासी, पाँच छियासी और नौ का नौ आठ सत्रह, देखो आगे ना छोटा। अब इसको माइनस कर दो, बारह में से छः गया, बारह में से चार गया आठ हो जाएगा, पंद्रह में से छः गया नौ हो जाएगा और ये कट जाएगा। ठीक है, और ये आपका ज़ीरो यहाँ आ जाएगा। अब आपको लगाना है पाँच बार। ठीक है, तो पाँच बार लगाओगे तो कितना हो जाएगा, नौ सौ अस्सी ही आएगा। गुना करके चेक कर लीजिएगा, ये आपका कट जाएगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर क्या हो गया कि क्वोशेंट आया एक सौ पंचानवे, तो लिख दो क्वोशेंट एक सौ पंचानवे, और रिमाइंडर कितना है भाई, तो रिमाइंडर तो ज़ीरो है, तो प्लस ज़ीरो कर दो। देख लो यहाँ पर क्या हो गया, चूँकि शेषफल क्या आ गया आपका, शेषफल ज़ीरो है इसलिए इसलिए आपका जो एच सी एफ यहाँ पर भाजक जो है ना, भाजक, यहाँ पर भाजक जो कि आपका एक सौ छियानवे है, यही एच सी एफ होगा, एच सी एफ होगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पर लिख सकते हैं H C F of one ninety six comma अड़तीस हज़ार दो सौ बीस is equal to one ninety six, ये आपका आंसर हो गया। अब आपका जो अगला क्वेश्चन है वो है आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन। तो यहाँ पर फिर लिखेंगे हम लोग यूक्लिड प्रमेयिका के अनुसार या फिर का प्रयोग करने पर, वो भी लिखने का मतलब यह है कि आप ये बताना चाहते हैं कि यहाँ पर हम लोग यूक्लिड प्रमेयिका का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो सौ आठ सौ सड़सठ बढ़ा आपका, तो आठ सौ सड़सठ को इधर लिखना है और दो सौ पचपन को यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। अब यहाँ पर गुने, अब यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा, क्या करेंगे, तो देखो यहाँ पर दो सौ पचपन से आप भाग लगाओ आठ सौ सड़सठ में, पच्चीस तिया क्या होता है, पचहत्तर होता है, ठीक है, पच्चीस तिया पचहत्तर होता है। तो यहाँ पर हम लोग लगाएंगे तीन बार में, तो पच्चीस पाँच पच पाँच तिया पंद्रह, पच्चीस तिया पचहत्तर, एक छिहत्तर हो जाएगा, सात में से पाँच गया दो और छः में से छः गया ज़ीरो, आठ में सात गया एक, तो वो एक सौ दो बच गया यहाँ पर। तो हम लोग क्या करेंगे, इस तीन को लिखेंगे यहाँ और ये एक सौ दो को लिखेंगे एक सौ दो, ठीक है। अब ये जो भाजक था ना, ये फिर आपका चला जाएगा अगले चरण में, कहाँ, इस तरफ। तो यहाँ पर लिखेंगे दो सौ पचपन, ठीक है। और ये जो आपका शेषफल बचा ना, ये आ जाएगा यहाँ, ठीक। अब ये दो सौ पचपन में एक सौ दो से भाग लगाओ, एक सौ पचपन में, एक सौ पचपन से, अरे यार, एक सौ दो से दो सौ पचपन में भाग लगाओ, कितनी बार में लगेगा, तो दो बार में लगाओ, तो दो सौ चार हो जाएगा, तो कितना बचेगा, इक्यावन, ठीक है। तो इक्यावन को क्या करना है आपको, यहाँ पर लिख देना है, पहले लिखिएगा गुने दो प्लस इक्यावन, बात समझ में आ गई। अब इस एक सौ दो को यहाँ रखो, अब एक सौ दो यहाँ रखा तो इक्यावन इधर रखेंगे, है ना। देख लो यहाँ पर ये इधर आया, ये इधर आ, ये आपका इधर आ गया, उसी तरीके से ये आपका इधर आया और ये आपका इधर आ गया, ठीक है, गुना। अब यहाँ पर कितना आएगा, तो यहाँ पर फिर से हम वही काम करेंगे, इक्यावन से एक सौ दो में भाग लगाएंगे तो इक्यावन दूना एक सौ दो होता है, कट जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर दो आ गया तो दो रखेंगे और रिमाइंडर कितना है, ज़ीरो। चूँकि रिमाइंडर आपका, चूँकि शेषफल क्या है यहाँ पर, शेषफल ज़ीरो है, इसलिए भाज जो भाजक है, भाजक इक्यावन क्या होगा, एच सी एफ होगा, ठीक है, एच सी एफ होगा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं H C F of eight six six seven two five five is equal to fifty one, ठीक है, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो बच्चों इस तरीके से जो आपका एक्सरसाइज था ना, उसके फर्स्ट सेकंड और थर्ड क्वेश्चन को मैंने समझा दिया है, और I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी भी लगी होगी, आपको समझ में भी आया होगा। अगर आपको कहीं पे कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर ये एग्जाम्पल में भी सेम वैसे ही बनाया हुआ है, ठीक है, कि क्या है नहीं है, तो इस तरीके से भी आप बना सकते हो। यहाँ पर जो मैंने तीन तरीका बताया उससे बना सकते हो, ठीक है। कुछ लिखना जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ मेन बात जो है वो ज़रूर आपको यूज़ करना है यूक्लिड एल्गोरिथम या फिर यूक्लिड प्रमेय का, ठीक है।
चलिए उसके बाद यहाँ पर जो सेकंड और थर्ड और फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन है ना, इसको हम लोग करेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर कर दीजिएगा, जितना हो सकता है आपके क्लास में जितने भी स्टूडेंट हैं, आपके जितने क्लासमेट हैं, सबको शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और इस वीडियो को अगर ज़्यादा रिस्पांस मिला तो जल्दी ही आपको इनकी भी वीडियो आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।